Good morning class. कल हमने शुरू किया था डायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स में हमने बात की कि पाँच हेड होते हैं इनकम के। पहला हेड होता है इनकम फ्रॉम सैलरीज, दूसरा हेड होता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तीसरा हेड होता है इनकम फ्रॉम बिजनेस प्रोफेशन, चौथा हेड होता है कैपिटल गेन, पांचवा head income from other sources. पांचवा हेड की टोटल कर लेते तो क्या कहलाती है? जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम। उसमें से क्या करते हैं, क्या लेस करते हैं? चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस लेस कर देते हैं। उसके बाद क्या आता है? Total income. Total income वो अमाउंट है जिस पर हम टैक्स कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक बातें हमने समझी। अब इससे रिलेटेड एक छोटी सी और बात कहनी है। ये जो पाँच हेड हैं इनकम के, हर हेड का एक चार्जिंग सेक्शन होता है। चार्जिंग सेक्शन का मतलब आप बोलोगे सेक्शन तो ठीक है, <clears throat> समझ आ गया अब कि पहले भी लॉ पढ़ रखा है तो सेक्शन का क्या मीनिंग होता है ये पता है हमें, लेकिन चार्जिंग सेक्शन का क्या मीनिंग होता है? वो सेक्शन जो किसी पर्टिकुलर इनकम पर टैक्स चार्ज करने की बात कहता है, वो सेक्शन जो किसी पर्टिकुलर नेचर की इनकम पर टैक्स लगाने की बात करता है, उस सेक्शन को हम बोलते हैं चार्जिंग सेक्शन। ठीक है, तो, अ, इनकम टैक्स एक्ट के कौन से सेक्शन में बोल रखा है कि सैलरी इनकम पर टैक्स चार्ज किया जाएगा, लगाया जाएगा? किसी ना किसी सेक्शन में बोल रखा होगा। ठीक है, तो कौन से सेक्शन में बोल रखा है ऐसा? तो उसके लिए हम समझते हैं कि इन पाँचों हेड का कुछ न कुछ चार्जिंग सेक्शन होगा। तो चार्जिंग सेक्शन, सैलरी हेड का चार्जिंग सेक्शन होता है सेक्शन 15, मतलब इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 15 में बोल रखा है कि सैलरी इनकम पर टैक्स लगाया जाएगा। रेंटल इनकम पर टैक्स लगाया जाएगा, ये कौन से सेक्शन में बोला? सेक्शन 22, मतलब सेक्शन 22 हाउस प्रॉपर्टी हेड का चार्जिंग सेक्शन है। बिजनेस और प्रोफेशनल इनकम पर टैक्स लगाया जाएगा, ये कौन से सेक्शन में बोला? ये सेक्शन 28। तो पीजीबीपी हेड का चार्जिंग सेक्शन है 28 और कैपिटल गेन हेड का चार्जिंग सेक्शन है 45 और अदर सोर्सेज हेड का चार्जिंग सेक्शन है आपका सेक्शन 56।
कहने का मतलब हर हेड का एक चार्जिंग सेक्शन होता है जो उस पर्टिकुलर नेचर की इनकम पर टैक्स चार्ज करने की बात कहता है। ठीक है, अब, अब हम बात करते हैं, कल हमने ये बातें कर ली थी कि इनकम टैक्स एक्ट पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। इसमें एवरी ईयर चेंजेस होते हैं, चेंजेस लाए जाते हैं यूनियन बजट के थ्रू। उसमें एक छोटा सा पार्ट होता है फाइनेंस बिल, उसमें टैक्स रेट्स की बात होती है, ठीक है, और अमेंडमेंट्स की बात होती है। आज हम इस टैक्स रेट्स को लेकर एक और बात पढ़ेंगे कि ये टैक्स रेट क्या हर तरीके की इनकम के लिए है। हम आगे चलकर पढ़ेंगे कि इनकम दो टाइप की होती है, एक नॉर्मल इनकम, एक स्पेशल इनकम। तो स्पेशल इनकम्स पर स्पेशल टैक्स रेट्स होती हैं। जैसे आपने बहुत लंबे टाइम होल्ड करके सपोज कोई प्लॉट बेचा 20 साल बाद, 20 साल पहले खरीदा था, अब आज बेचा आपने, तो वो कैपिटल गेन हुआ, उस पर प्रॉफिट हुआ आपको, वो कैपिटल गेन कहलाएगा। ठीक है, फिर हम पढ़ेंगे कैपिटल गेन दो टाइप का होता है, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर 20% टैक्स रेट होती है, आगे चलकर आएगा ये सब। ठीक है, तो कहने का मतलब स्पेशल इनकम्स पर स्पेशल टैक्स रेट्स होती हैं। वो स्पेशल टैक्स रेट्स कहां दे रखी हैं? खुद इनकम टैक्स एक्ट में। तो ये जो फाइनेंस बिल आया, फाइनेंस एक्ट आया, इसके अंदर कौन सी टैक्स रेट्स हैं? इसके अंदर जो टैक्स रेट होंगी वो नॉर्मल टैक्स रेट्स होंगी, नॉर्मल टैक्स रेट्स। क्यों? क्योंकि स्पेशल टैक्स रेट्स तो इनकम टैक्स एक्ट के अंदर ही दे रखी है। हाँ, अगर उसमें कुछ अमेंडमेंट हुआ तो वो अमेंडमेंट वाले पार्ट में आ जाएगा। अगर गवर्नमेंट स्पेशल इनकम की टैक्स रेट बदलती है, चेंज करती है, तो वो किस में कवर हो जाएगा? अमेंडमेंट में। और कल हमने पढ़ा कि फाइनेंस बिल रखा जाता है, अ, कहां पर? पार्लियामेंट में, और वहां पास होने के बाद प्रेसिडेंशियल एसेंट राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए भेज दिया जाता है। और पहले जो फाइनेंस बिल था वो पार्लियामेंट में पास होने के बाद और प्रेसिडेंशियल एसेंट मिलने के बाद वही फाइनेंस बिल बन जाता है फाइनेंस एक्ट। और वो फाइनेंस एक्ट किसी फाइनेंशियल ईयर के रेस्पेक्ट में होता है, एक पर्टिकुलर ईयर की इनकम पर टैक्स लगाने की बात कहता है। तो अभी एग्जाम के लिए आपके नवंबर 2022 एग्जाम्स के लिए फाइनेंशियल ईयर आपका 2021-22 होगा।
तो 2021-22 ईयर की इनकम पर टैक्स लगाने की बात हम करेंगे। और ये भी बात हम कर चुके थे कि टैक्स की calculation very next financial year में होगी और उस वेरी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर को हम बोलेंगे असेसमेंट ईयर। तो प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर का कंसेप्ट क्लियर है सबको? प्रीवियस ईयर क्या होता है? जिस साल की इनकम पर टैक्स लगाना है उस साल को हम बोलते हैं प्रीवियस ईयर। और असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं? जिस ईयर में हम टैक्स लगाते हैं, कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब असेसमेंट ईयर में प्रीवियस ईयर की इनकम पर टैक्स कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। चलिए अब आज कुछ और बातें करते हैं इस चैप्टर को लेकर। आज ये चैप्टर कंप्लीट करें, छोटा सा चैप्टर है, इंट्रोडक्शन और बेसिक कंसेप्ट, ताकि कल हम हेड्स पर आ सके। अभी हमने बात की पांच हेड होते हैं, तो उसमें से हम कल एक हेड शुरू कर देंगे, ठीक है। टोटल, अ, डायरेक्ट टैक्स में आपके 23 चैप्टर्स हैं, ठीक है। और फिर इसी पेपर में आपका इनडायरेक्ट टैक्स भी है। तो इस सब्जेक्ट का लोड बहुत ज्यादा है। ये सब्जेक्ट अकेले तीन, अ, स-, ये जो पेपर आपका रहेगा पेपर नंबर 4, ये आपका 3 सब्जेक्ट्स के बराबर के लोड वाला सब्जेक्ट है, ठीक है। तो आपको थोड़ा फास्ट रहना पड़ेगा, तब जाके आपका कोर्स कंप्लीट होगा, ठीक है। तो कल हमने बात की कि इनकम टैक्स एक्ट पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। तो पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है, तो सवाल पैदा होता है इंडिया का क्या मतलब है? इंडिया, इंडिया किसको बोलेंगे? आप बोलोगे इंडिया का क्या मीनिंग, हमने तो कभी सोचा ही नहीं कि इंडिया की भी कुछ डेफिनेशन होती होगी। सोचा कभी नहीं? तो इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 2 क्लॉज 25 ए में इंडिया की डेफिनेशन दे रखी है। तो इंडिया की डेफिनेशन क्या है, इसको हम इस तरीके से समझते हैं। जो इंडिया का जमीनी हिस्सा है, मैं इंडिया का पूरा प्रॉपर डायग्राम होता है वैसे नहीं बनाऊंगा, मेरे को सिर्फ समझाना है कि, अ, इंडिया का सपोज ये जमीनी हिस्सा है, ठीक है, ये इंडिया का जमीनी हिस्सा है। इसके बाद पानी शुरू हो जाता है, समुद्र शुरू हो जाता है, ठीक है। तो क्या समुद्र वाला पार्ट भी इंडिया में कवर होगा या नहीं?
तो जो टेरिटरी ऑफ इंडिया है, इसको जमीनी हिस्से को क्या कहा जाता है? टेरिटरी ऑफ इंडिया। ये तो इंडिया है ही। फिर समुद्र में इंडिया कितना है? देखिए, ये इसको मैं बोलूंगा बेस लाइन, जहां पर जमीनी हिस्सा खत्म हो रहा है उसको मैं बोलूंगा बेस लाइन। उसके जो 12 न्यूटिकल माइल्स, 12 न्यूटिकल माइल्स तक होता है Indian territorial waters. Indian territorial waters होता है 12 न्यूटिकल माइल्स तक। अब आप बोलोगे न्यूटिकल माइल्स क्या होता है? तो न्यूटिकल माइल्स को हम समझते हैं, किलोमीटर तो पता है, कपड़ा जैसे हम मीटर में नापते हैं, दूध लीटर वगैरह में, ठीक है, तो कुछ पर्टिकुलर चीजों को हम केजी में मेजर करते हैं, मतलब कुछ ना कुछ मेजरमेंट यूनिट होती है। तो जैसे डिस्टेंस को आप किलोमीटर में नापते हैं, ठीक है, तो डिस्टेंस को हम किलोमीटर्स में मेजर करते हैं। तो एक न्यूटिकल माइल जो होता है वो बराबर होता है 1.853 किलोमीटर्स के बराबर। हमें समुद्र में डिस्टेंस, समुद्र में सिर्फ डिस्टेंस के बेस पे मेजरमेंट नहीं होगा, गहराई के बेस पे भी मेजरमेंट होगा। डिस्टेंस भी देखेंगे, गहराई भी देखेंगे, उसको दोनों को देखते हुए मेजरमेंट यूनिट गवर्नमेंट ने बनाई है। मतलब इस फील्ड में मेजरमेंट यूनिट क्या होती है? न्यूटिकल माइल्स। तो एक न्यूटिकल माइल्स किसके बराबर होता है? 1.853 किलोमीटर के बराबर। किलोमीटर तो पता है, तो 1.853 किलोमीटर इज इक्वल टू 1 पॉइंट, अ, क्या एक न्यूटिकल माइल के बराबर। तो 12 न्यूटिकल माइल्स तक क्या होता है जमीनी हिस्से के बाद? Indian territorial waters. फिर इसके बाद अगला 12 और भी 12 अगला और यहां से यहां तक, ठीक है, ये कहलाता है Indian contiguous zone. Indian contiguous zone. तो पहला 12 वो क्या कहलाएगा? इंडियन टेरिटोरियल वाटर। उसका अगला 12 इंडियन कॉन्टिजियस जोन। अगर कोई बोले नहीं दोनों को जोड़ के क्या बोलते हैं, दोनों को जोड़ के, दोनों को जोड़ के क्या बोलेंगे? तो दोनों को जोड़ के बोलते हैं इंडियन कस्टम्स वाटर।
इंडियन कस्टम्स वाटर क्यों नाम दिया गया इसको? यहां तक 12 प्लस 12 ये इंडियन कस्टम्स वाटर कहलाएगा। ऐसा क्यों? कोई भी कस्टम ऑफिसर यहां तक अपना पावर एक्सरसाइज कर सकता है। मान लो कि यहां से कोई वेसल तस्करी करके इलीगल गुड्स अपने शिप में लोड करके भाग रहा है, तो कस्टम ऑफिसर का राइट यहां तक ही है। कहां तक? बेस लाइन से 24 किलोमीटर तक। 12 प्लस 12 कितना हो गया? 24, 24 न्यूटिकल माइल्स तक। 24 न्यूटिकल माइल्स तक कस्टम ऑफिसर का राइट रहेगा उसको पकड़ने का। तो बात किसके कॉन्टेक्स्ट में कही जा रही है? कस्टम्स के कनेक्शन में कही जा रही है। तो ये यहां तक का जो वाटर होगा वो कहलाएगा इंडियन कस्टम्स वाटर। अब बेस लाइन से मैं काउंट करूं, बेस लाइन से मैं दोबारा काउंट करता हूं, बेस लाइन से दोबारा काउंट किया तो 200 न्यूटिकल माइल्स तक होता है exclusive economic zone, exclusive economic zone. ठीक है, तो इंडिया यहां तक है। सिर्फ जमीनी हिस्सा इंडिया नहीं है, वो तो इंडिया है ही। पानी में भी इंडिया कहां तक कहा जाएगा? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक। ठीक है, और उसके बाद क्या होता है? उसके बाद, उसके बाद होता है हाई सी, हाई सी, जहां पर सारी कंट्रीज का इक्वल राइट होता है। तो इंडिया कहां तक हुआ? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक। और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहां तक होता है? बेस लाइन से 200 न्यूटिकल माइल्स तक होता है। ठीक है, ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का कंसेप्ट क्या है, इसको हम ऐसे समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं कभी अपने घर पर क्लासेस लेता था, वहीं पर ही कोचिंग सेंटर था, तो वहां पर क्लासेस लेता था। रश काफी हो जाता था, बाहर गाड़ियों की पार्किंग बहुत ज्यादा हो जाती थी, काफी अरेंज करवा के रखना पड़ता था। तो काफी पड़ोसी आ जाते कि लड़ाई करने कि यहां पर गाड़ियां मत रखवाओ। मैं उनको बोलता कि यहां तक तो मैं रख सकता हूं, आपके घर के आगे रखूं तो दिक्कत है। एक बार पड़ोसी के यहां कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रहा था, तो जो बजरी वगैरह के ट्रक आते हैं वो लेट नाइट में आते हैं। तो उसने क्या किया, मेरे घर के बाहर जो जमीन है वहां पर उसने अनलोड करवा दिया, बजरी कंक्रीट वगैरह वहां पर अनलोड करवा दी। मैं सुबह उठा, मैंने देखा कि अब गाड़ियां कहाँ रखेंगे स्टूडेंट्स। मैं उसके घर गया उसको बोलने, तो उसने बोला कि क्या ये जमीन आपके पट्टे में है क्या? वो लड़ाई पर उतारू हो गया। आपकी खरीदी हुई क्या? मैंने कहा नहीं, खरीदी हुई तो नहीं है। तो उसने कहा तो फिर? मैंने कहा ठीक है, मेरी खरीदी हुई नहीं है, मैं बात समझ गया आपकी, सिर्फ दिमाग आपके पास नहीं है, मेरे पास भी है। अब मेरे स्टूडेंट्स आएंगे, आपके घर के सामने गाड़ी रख देंगे, ठीक है, वो जमीन भी आपकी खरीदी हुई नहीं है। तो मेरा जो घर का आगे का पोर्शन है वो मेरा क्या एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, वहां से मेरा इकोनॉमिक इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। समझे बात? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब इंडिया का इकोनॉमिक इंटरेस्ट यहां तक है। ये इकोनॉमिक इंटरेस्ट यहां तक कैसे है, इस बात को समझते हैं। तो इस बात को ढंग से समझना, इकोनॉमिक इंटरेस्ट यहां तक कैसे हो गया। देखिए, पेट्रोल गैस वगैरह कहां पर मिलते हैं? समुद्र में पाए जाते हैं। तो वहां पर, यहां पर ये रिसोर्सेस होते हैं। तो गवर्नमेंट क्या करती है, यहां पर बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स, इंस्टॉलेशंस वगैरह फिट करती है जो गैस और ऑयल एक्सट्रैक्शन का काम करते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्या होता है, गैस और ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है, निकाला जाता है, और उसके लिए गवर्नमेंट यहां पर क्या करती है, कुछ स्ट्रक्चर्स और इंस्टॉलेशंस फिट कर देती है। तो बताइए, इंडिया का इकोनॉमिक इंटरेस्ट यहां तक हुआ कि नहीं हुआ? तो ये इसलिए कहलाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और ये कहां तक माना गया है, 200 न्यूटिकल माइल्स तक। ठीक है, तो इंडिया की डेफिनेशन इस तरीके से दे रखी है। ये तो हमने सी की बात की। ये जो नीचे समुद्र का जो अंडर, जो समुद्र में नीचे तलहटी होगी, अ, उसको कहा जाता है continental shelf of India. Continental shelf of India. तो क्या वो भी इंडिया का पार्ट है? यस, वो भी इंडिया का पार्ट है। अच्छा, आसमान में इंडिया है कि नहीं?
आपने जमीन कवर कर ली, जमीन कवर कर ली, फिर आपने समुद्र में इंडिया कहां तक है वो भी देख लिया, तो जमीन पर इंडिया कहां तक है वो, उसके बाद समुद्र में इंडिया कहां तक है वो, तो अब आसमान में भी तो देखना पड़ेगा इंडिया कहां तक है। तो आसमान में इंडिया कहां तक है, जो टेरिटरी ऑफ इंडिया है उसके ऊपर का आसमान वो इंडिया है, और जो टेरिटोरियल वाटर्स तक इंडिया है उसके ऊपर का आसमान वो भी इंडिया है। तो इंडिया कहां तक हुआ? टेरिटरी ऑफ इंडिया के ऊपर का आसमान और इंडियन टेरिटोरियल वाटर्स के ऊपर जो एयर स्पेस है, आसमान है, वहां तक इंडिया है। अच्छा, अब मेरे को एक बात बताओ कि फॉर एग्जाम्पल यहां पर गैस और ऑयल एक्सट्रैक्शन के लिए यहां पर गवर्नमेंट ने क्या फिट कर रखा है, स्ट्रक्चर्स और इंस्टॉलेशंस लगा रखे हैं। यहां पर कुछ रिपेयरिंग वर्क करवाना है तो यहां इंडिया के जमीनी हिस्से से एक मिस्त्री, एक रिपेयरमैन गया यहां पर कुछ रिपेयर सर्विस देने के लिए। उसने इस स्ट्रक्चर पर कुछ रिपेयर सर्विस दी, तो क्या हम बोलेंगे उसने ये सर्विस इंडिया में दी? यस, उसने ये सर्विस इंडिया में दी। अच्छा, वो सर्विस देने के बदले उसको जो इनकम होगी वो उसकी इंडियन इनकम होगी, माना जाएगा उसने ये इनकम इंडिया में अर्न की है। अच्छा, एक और चीज, यहां से गैस और ऑयल निकालकर अगर इंडिया सपोज, अगर इंडिया सपोज यहीं तक ही होता, जमीनी हिस्से तक ही होता, तो एक प्रॉब्लम खड़ी हो जाती। क्या प्रॉब्लम खड़ी होती? यहां से गैस और ऑयल निकालकर जब हम इंडिया के जमीनी हिस्से पर लाते तो फिर वो इंपोर्ट कहलाता, इंपोर्ट कहलाता। उसको इंपोर्ट नहीं मानना था हमको, समझे? उसको इंपोर्ट नहीं मानना है। इसलिए इंडिया की डेफिनेशन में इंडिया को कहां तक कहा गया? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक। तो इंडिया की ये डेफिनेशन आपको यहां दे रखी है। देखिए गवर्नमेंट ने किस तरीके से डेफिनेशन दी है कि टेरिटरी ऑफ इंडिया मतलब इंडिया का जमीनी हिस्सा इंडिया है, और कितना है वो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल वन में दे रखा है कि यहां से यहां तक का जमीनी हिस्सा इंडिया का है।
तो वो जमीनी हिस्सा तो इंडिया है। फिर टेरिटोरियल वाटर, और टेरिटोरियल वाटर के नीचे जो सी बेड है, मतलब समुद्री धरातल और सब सॉइल, वहां पर जो मिट्टी वगैरह है वो भी इंडिया है। फिर continental shelf, exclusive economic zone, other maritime zone, एक कानून बना रखा है, इतना लंबा चौड़ा नाम दे रखा है उसका। इस कानून के तहत डिफाइन कर रखा है कॉन्टिनेंटल शेल्फ और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहां तक होता है, ठीक है। वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन 200 न्यूटिकल माइल्स तक होता है, वो इस कानून में दे रखा है। टेरिटोरियल वाटर 12 न्यूटिकल माइल्स तक होगा, ये इस कानून में दे रखा है, ठीक है। तो ये सब भी इंडिया है। अब आसमान की बात करते हैं, एयर स्पेस, आसमान में इंडिया कौन, अ, कहां तक होगा? टेरिटरी, टेरिटोरियल, आपका जो टेरिटरी ऑफ इंडिया मतलब जमीनी हिस्सा है, उसके ऊपर का आसमान वो इंडिया है, और टेरिटोरियल वाटर्स के ऊपर का आसमान भी इंडिया है। क्लियर? तो ये है इंडिया की डेफिनेशन। मैंने ये डायग्राम दे रखा है कि ये इंडिया का जमीनी हिस्सा है, यहां से 12 न्यूटिकल माइल्स तक होता है टेरिटोरियल वाटर्स, और उसका अगला 12 न्यूटिकल माइल्स कहलाता है कॉन्टिन्यूस जोन, और इन दोनों को कंबाइंडली क्या बोला जाता है? Indian customs water. हाँ
सर अभी जैसे कि इकोनॉमिक जोन से जो प्लांट्स हैं वहाँ पे और वगैरह निकालने के लिए, अगर वहाँ से अगर एरोप्लेन में सबको अगर कुछ आ रहा है तो उसको हम इम्पोर्ट बोलेंगे।
हाँ हाँ, अगर इंस्टॉलेशन से कुछ गुड्स लाया जा रहा है टेरिटरी ऑफ इंडिया तक और वो थ्रू एयरप्लेन के थ्रू लाया जा रहा है, तो आसमान में तो इंडिया यहीं खत्म हो गया, यहां पर स्ट्रक्चर्स हैं, यहां से प्लेन वो गुड्स लेकर आता है, उस केस में उसको इंपोर्ट ऑफ गुड्स कहा जाएगा। क्यों? आसमान में तो इंडिया यहां तक ही है, ठीक है। और हमने बात कर ली कि 200 न्यूटिकल माइल्स तक होता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और उसके बाद से शुरू हो जाता है हाई सी। हाई सी मतलब जहां पर ऑल कंट्रीज का इक्वल राइट होता है, तो इंडिया का राइट तो यहां तक है, उसके बाद बाकी सारी अदर कंट्रीज का राइट भी शुरू हो जाता है। और एक न्यूटिकल माइल बराबर होता है 1.853 किलोमीटर के बराबर। तो इंडिया की डेफिनेशन समझ आ गई। अब बात करते हैं, कल हमने बात की थी जब भी हम किसी पर्सन पर, पर्सन की डेफिनेशन भी हमने पढ़ी सेक्शन 2 क्लॉज 31 में, उसमें हमने क्या पढ़ा? इंडिविजुअल, एचयूएफ, कंपनी, फर्म और AOP, BOI, local authorities, trust और any other artificial juridical person. तो वो सब क्या कहलाता है? पर्सन। पर्सन कहलाता है। पर्सन की डेफिनेशन हमने कल डिटेल में पढ़ ली। जब भी हम किसी पर्सन की इनकम कैलकुलेट करेंगे, कंप्यूट करेंगे, तो उस पर्सन को हम बोलेंगे एसएससी। एसएससी तो मतलब एसएससी वर्ड कहां से आ रहा है? असेसमेंट ईयर। तो बातें सब उस कॉन्टेक्स्ट में कही जा रही हैं। तो कल हमने एसएससी के बारे में कुछ पढ़ा कि एसएससी किसको बोलते हैं, एक ऐसा पर्सन जिसको टिप पे करने है, टिप मतलब टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी पे करने के लिए लायबल है under the provisions of income tax act. ये मीन्स वाला पार्ट था। मैंने कहा डेफिनेशन के दो पार्ट है, पहला पार्ट है मीन्स, फिर दूसरा है इंक्लूड्स। इसमें कल मैंने एक बात की थी कि सपोज, अ, फादर है और उसका एक ही बेटा है, उसका एक ही लीगल हेयर है, फादर की डेथ हो गई, फादर की इनकम पर टैक्स उस एक बेटे को देना होगा, एक ही है बेटा, तो वो, वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है। या सपोज किसी पर्सन की डेथ हो गई, अ, उसकी वाइफ उसकी लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, तो legal representative of a deceased person उसे कहा जाएगा डीम्ड एसएससी, क्योंकि मेन एसएससी की तो डेथ हो गई, उसकी जगह पर हम किसी दूसरे पर्सन से टैक्स ले रहे हैं, तो उस दूसरे पर्सन को हम जबरदस्ती एसएससी मान रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे? Deemed assessee. Guardian of a minor, हम पढ़ेंगे माइनर की भी इनकम टैक्सेबल होगी। ठीक है, एक बच्चे ने जन्म लिया और कोई एड एजेंसी आ गई कि आपके बच्चे को लेकर हमको एड शूट करना है जॉनसन एंड जॉनसन पाउडर का या मम्मी पोगो पेंट्स का एड शूट करना है हमें, तो उस माइनर चाइल्ड को इनकम हो गई, टैक्सेबल हो गई, यस टैक्सेबल होगी। क्यों? ये कोई इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट नहीं है जो माइनर की लायबिलिटी नहीं है टैक्स देने की, ठीक है। तो और ये माइनर को इनकम हुई है उसकी एबिलिटी की वजह से, तो इस पर माइनर को टैक्स देना होगा। अब क्या होगा इस केस में, उसके जो पेरेंट्स होंगे सबसे पहले काम करेंगे, पैन नंबर के लिए अप्लाई करेंगे। पैन नंबर पता क्या है? Permanent account number. Income tax में जैसे आपने सीए कोर्स में एंट्री ली तो आपका सीआरओ नंबर है, वैसे ही अगर इनकम टैक्स एक्ट में कुछ भी करना है, रिटर्न फाइल करना है, तो क्या लेना होगा? PAN number. तो उस केस में माइनर चाइल्ड का भी पैन नंबर लेना पड़ेगा। और जो फादर या मदर हैं, गार्जियन हैं, माइनर चाइल्ड का भी रिटर्न फाइल करेंगे। ठीक है, तो गार्जियन ऑफ ए माइनर, अब एसएससी तो कौन है इस केस में? वो माइनर चाइल्ड एसएससी है, मेन एसएससी तो वही है। अब उसके गार्जियन उसके बिहाफ पर रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तो उस, उसके गार्जियंस को कहा जाएगा डीम्ड एसएससी। तो <clears throat> गार्जियन ऑफ ए माइनर और lunatic, agent of a non resident, एक नॉन रेजिडेंट है इंडिया के लिए, एनआरआई है, उसको इंडिया में इनकम हुई, वो अपनी इनकम पर टैक्स देने के लिए आएगा ही नहीं। ठीक है, गवर्नमेंट जो है उसका इंतजार करती रह जाएगी, आजा वे माही तेरा रास्ता वे देख लिया, वो आएगा ही नहीं टैक्स देने के लिए। ठीक है, तो गवर्नमेंट किसी ने किसी इंडियन पर्सन को उसका एजेंट मानेगी। मेन एसएससी यहां कौन होगा? वो एनआरआई। उसकी इनकम का टैक्स उसके एजेंट से वसूला जाएगा। आप बोलोगे उसका एजेंट कौन? उस एनआरआई को इंडिया में कुछ भी ट्रांजैक्शन करने के लिए जिस पर्सन ने कोऑपरेट किया, ट्रांजैक्शन तो दो पार्टी कर पाएंगे ना, एक पर्सन तो कर नहीं सकता। उस एनआरआई का जिसके साथ ट्रांजैक्शन हुआ उसको डीम्ड एसएससी कहा जाएगा। और उससे मेन एसएससी, मेन एसएससी यहां कौन होगा? एनआरआई। उसकी इनकम का टैक्स उस इंडियन पर्सन से ले लिया जाएगा, उसको डीम्ड एसएससी मानते हुए। और trustee of a trust, main assessee कौन है? ट्रस्टी, ट्रस्ट, मेन एसएससी है ट्रस्ट, उसके बिहाफ पर टैक्स लिया जाएगा ट्रस्टी से, तो ये वो कहलाएंगे डीम्ड एसएससी। तो इसलिए डीम्ड एसएससी का कंसेप्ट बनाया गया। फिर एसएससी इन डिफॉल्ट, अगर कोई person under income tax act कोई डिफॉल्ट कर लेता है, गलती कर लेता है, तो उसे भी एसएससी कहा जाएगा। आगे चलकर हम एक बात पढ़ेंगे, गवर्नमेंट ने फास्ट टैक्स कलेक्शन के लिए कुछ सिस्टम बना रखा है। क्या बना रखा है? जैसे समझते हैं उस बात को, मिस्टर ए है, मिस्टर बी को कुछ इनकम दे रहा है, तो कुछ भी एनी सम, एनी अमाउंट या सम का पेमेंट किया ए ने बी को, ये ए का एक्सपेंस है और बी की इनकम है। ठीक है, ए को गवर्नमेंट बोलेगी कि ये बी के लिए इनकम है और ये इनकम उसे आप दे रहे हो, इस पे अगर आप उसे एक लाख दे रहे हो तो उस पे टेन परसेंट उसका टीडीएस काट लो। नाम सुना कभी TDS? Tax deduction at source, मतलब जैसे इनकम हो ऑन the spot उस पर टैक्स डिडक्शन हो जाए। तो ये किसको बोला जाएगा? मिस्टर ए को। इनकम है मिस्टर बी की और ए को बोला जाएगा चूँकि ये इनकम आप दे रहे हो बी को, तो उसको ये इनकम देते वक्त ही आप उसका टीडीएस काट लो और गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराओ। ये एक ही इनकम है क्या? नहीं, ड्यूटी बाउंड किया जा रहा है ए को कि वो मिस्टर बी का टीडीएस काटे और गवर्नमेंट को जमा कराए। ये इनकम ए की नहीं है, ये इनकम बी की है, बट ड्यूटी बाउंड किया जा रहा है ए को। अगर मिस्टर ए टीडीएस काटना भूल जाए, ठीक है, तो क्या होगा? मिस्टर ए को एसएससी इन डिफॉल्ट कहा जाएगा और बोला जाएगा आप ये टैक्स काटना भूले, अब ये टैक्स आपसे वसूला जाएगा, क्यों भूले आप? समझे? तो गवर्नमेंट ने फास्ट टैक्स कलेक्शन के लिए ये सिस्टम बना रखा है। तो अगर कोई एसएससी इन डिफॉल्ट हो जाता है, टीडीएस काटना भूल जाता है, तो उसे एसएससी इन डिफॉल्ट कहेंगे, वो भी एसएससी कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक पर्सन के टैक्सेबल इनकम है और वो रिटर्न ही फाइल नहीं करता, इनकम करोड़ों में है और वो रिटर्न ही फाइल नहीं करता, डिस्क्लोज ही नहीं करता कि मेरे कुछ इनकम है भी, उसके यहाँ रेड होती है, उसने पैन नंबर तक नहीं ले रखा है, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट क्या बोलेगी, आप टैक्सेबल रेंज में आ रहे थे, आपकी इनकम टैक्सेबल थी, बट आपने ये इनकम हमसे छुपाई, तो इसका टैक्स दो, हम आपकी इनकम कैलकुलेट करते हैं, इसका आपको टैक्स देना पड़ेगा along with interest and penalty. तो एक ऐसा पर्सन जिसने पैन नंबर वगैरह कुछ भी ऑब्टेन नहीं कर रखा है, बट जिसके अगेंस्ट इनकम टैक्स एक्ट में प्रोसीडिंग्स इनिशिएट हो गई हैं, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने उसके अगेंस्ट कार्यवाही शुरू कर दी है, प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कर दी हैं। क्यों? For the assessment of his income और लॉस, उस पर्सन की इनकम या लॉस कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। तो ऐसा पर्सन जिसके अगेंस्ट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने प्रोसीडिंग्स इनिशिएट किए, वो भी एसएससी कहलाएगा।
ठीक है, फिर अभी मैंने माइनर के बारे में एक बात बोली, तो माइनर के लिए एक बात और समझते, अगर माइनर की खुद की एबिलिटी इनकम है तो, तो उस पे वो माइनर चाइल्ड खुद ही टैक्स देने के लिए लायबल है। लेकिन अगर कोई इसका, अ, मिसयूज करता है पर्सन, इस प्रोविजंस का मिसयूज करता है, कैसे मिसयूज करता है? सपोज एक फादर है, उसको <clears throat> माइनर चाइल्ड, अ, उसको एक चाइल्ड हुआ, तो फादर के खूब सारी इनकम है। फादर सोचता है मैं मेरे नाम से एफडी कराऊँगा बैंक में तो उस पर इंटरेस्ट मिलेगा और फिर वो इंटरेस्ट मेरे को टैक्सेबल होगा। मेरी इनकम तो पहले से ही टैक्सेबल रेंज में आ रही है, 10 लाख से ऊपर है, और 10 लाख के ऊपर क्या 30% टैक्स रेट होती है। तो मैं यूँ करता हूँ, ये एफडी मैं बैंक में जाकर मेरे माइनर चाइल्ड के नाम से करवा देता हूँ। फिर क्या होगा, उसका इंटरेस्ट मेरे माइनर चाइल्ड को टैक्सेबल होगा और 2.5 लाख तक तो उसको जीरो टैक्स लगेगा। मतलब वो ओवर स्मार्ट बन रहा है, ठीक है। उसके दिमाग में ये चालबाजी की बात आ रही है कि मैं ऐसे टैक्स इवेजन कर लूँ। तो यहाँ इनकम टैक्स एक्ट में उसके लिए भी सिस्टम बना रखा है कि अगर आप ऐसा करते हो तो वो जो माइनर चाइल्ड के नाम से आपने एफडी कराई है उसका इंटरेस्ट फादर की इनकम में ही जोड़ा जाएगा। क्यों? वो माइनर चाइल्ड की एबिलिटी इनकम नहीं है। अगर वो माइनर चाइल्ड की एबिलिटी इनकम होती तो उस पर माइनर चाइल्ड खुद टैक्स देने के लिए लायबल होता, बट चूँकि ये माइनर चाइल्ड की एबिलिटी इनकम नहीं है तो इस एफडी का सोर्स क्या है? फादर की इनकम। उस पर इनकम और इंटरेस्ट के फॉर्म में जनरेट हुई, तो वो इनकम, वो एफडी भले ही माइनर चाइल्ड के नाम से है, उस पे जो इंटरेस्ट इनकम जनरेट हुई है वो फादर को ही टैक्सेबल की जाएगी। तो उसके लिए चैप्टर है इनकम टैक्स एक्ट में क्लबिंग ऑफ इनकम। क्लबिंग मतलब इनकम जोड़ देना, दूसरे पर्सन की इनकम है, माइनर चाइल्ड की इनकम है, वो फादर की इनकम में जोड़ दी जाएगी, उसको बोला जाता है क्लबिंग ऑफ इनकम। अलग से चैप्टर है उसका पूरा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, माइनर चाइल्ड की इनकम पर टैक्स देने के लिए एसएससी किसको माना जा रहा है? पेरेंट्स को, ठीक है। और उसमें भी हम पढ़ेंगे कि कौन सा पेरेंट टैक्स देगा, अ, फादर देगा टैक्स या मदर टैक्स देगी, उसमें भी ये डिटेल में बातें आएँगी, ठीक है। उसके लिए एक सेक्शन आएगा क्लबिंग ऑफ इनकम चैप्टर में, section 64 subsection 1A, minor child की इनकम पेरेंट्स में क्लब करने का सिस्टम, ठीक है, तो इसमें क्या हुआ, माइनर चाइल्ड की इनकम पर टैक्स देने के लिए मेन एसेस, मेन एसेसी तो माइनर चाइल्ड है, उसकी इनकम है, क्लब की जा रही है पेरेंट में। वहाँ पर हम पढ़ेंगे किसमें जोड़ी जाएगी, फादर में या मदर में। ये इनकम जोड़ने से पहले जिसकी भी इनकम ज्यादा है उसमें माइनर चाइल्ड वाली इनकम जोड़ी जाएगी। ठीक है, ऐसा हम पढ़ेंगे क्लबिंग ऑफ इनकम चैप्टर में। कुल मिलाकर ऐसे मत सोचिएगा ये कोई इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वाली बातें मैं क्लियर कट बता दूँ। इनकम टैक्स एक्ट अकाउंट्स के भी एंटी चलेगा, उसमें जो बातें लिखी हैं हम इग्नोर करेंगे, अकाउंट्स की बातें इग्नोर करेंगे, कॉस्टिंग की बातें इग्नोर करेंगे, कंपनीज एक्ट की बातें इग्नोर करेंगे, इवन हम नॉर्मल जो मैथमेटिक्स है उसको भी इग्नोर करेंगे। ठीक है, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस नहीं होता है, कोई जरूरी नहीं है। मतलब हम बिल्कुल ही अलग ट्रैक पे चलने वाले हैं, हमारे खुद के नियम हैं यहाँ पर, हम उसके हिसाब से चलेंगे। ठीक है, मतलब हम सबके एंटी होके चलना है हमें। चलिए, तो <clears throat> माइनर चाइल्ड पेरेंट फादर को माना जा रहा है, माइनर चाइल्ड की इनकम उसमें ऐड की जा रही है। तो यहाँ एक उससे रिलेटेड एक बात और दे रखी है, इनकम और loss of any other person. Any other person कौन? Minor child. In respect of whom he is assessable. Minor child की इनकम के रेस्पेक्ट में फादर एसेसेबल हो रहा है अंडर इनकम टैक्स एक्ट, मतलब उस पर टैक्स लगाया जा रहा है, तो उसे फादर को भी क्या बोला जाएगा? एसएससी। और अगर मान लो कोई पर्सन टैक्स ज्यादा पे कर देता है, टैक्स ज्यादा कैसे पे हो जाता है? फॉर एग्जाम्पल किसी पर्सन की टैक्स लायबिलिटी निकल रही है एक लाख, उसकी टैक्स लायबिलिटी निकल रही है। एक चैप्टर पढ़ेंगे हम एडवांस टैक्स। एडवांस टैक्स मतलब गवर्नमेंट तो आपको ये बोल रही है कि ईयर एंड होने से पहले आप अपनी टोटल इनकम का एस्टिमेट लगाओ और उस एस्टिमेटेड टोटल इनकम पर जो भी टैक्स बन रहा है कैलकुलेट करके देखो, अगर वो दस हजार या दस हजार से ज्यादा बनता है तो ये आप टैक्स एडवांस बेसिस पे टैक्स जमा कराने के लिए लायबल हो। मतलब अभी ईयर एंड हुआ ही नहीं है और गवर्नमेंट टैक्स लेने आ गई है। वो कहते हैं ना गाँव बसा नहीं है और तो एडवांस टैक्स के प्रोविजंस एप्लीकेबल है। एसएससी ने अपनी इनकम का एस्टिमेट गलत लगा दिया, तो उसने टैक्स ज्यादा एस्टिमेट कर लिया और वो डिपॉजिट करा दिया। सपोज उसने टैक्स डिपॉजिट करा दिया एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार उसने एडवांस टैक्स डिपॉजिट करा लिया, ठीक है। अब ईयर एंड पर जब वो अपना इनकम कैलकुलेट करने बैठा कि मेरी एक्चुअल इनकम क्या है, पहले तो उसने इनकम का एस्टिमेट लिया था ना, अब वो अपनी एक्चुअल इनकम लेगा। एक्चुअल इनकम सपोज कम है, टैक्स कम आएगा। तो क्या सिचुएशन अराइज होगी कि उसने सपोज अपना एडवांस टैक्स एक लाख बीस हजार जमा करवा दिया था और जब वो अपनी एक्चुअल टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करने बैठा वो एक लाख ही आ रही है। तो बताइए इस बीस हजार एक्सेस टैक्स पेड का उसको रिफंड मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? तो उसके लिए यहाँ पर बात दे रखी है, अगर किसी पर्सन का हम रिफंड का अमाउंट निकालते हैं कि उसको ड्यू कितना है, चाहे उसकी खुद की इनकम का या किसी दूसरे पर्सन की इनकम के रेस्पेक्ट में किसी दूसरे पर्सन की इनकम उसमें जोड़ी गई है, तो उसका टैक्स का रिफंड भी क्लेम करने के लिए उसे एसएससी माना जाएगा। तो एसएससी की डेफिनेशन के दो पार्ट थे। पहला था मीन्स पार्ट, उसमें क्या बोला, जो पर्सन भी टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी पे करने के लिए लायबल है under the provisions of income tax act, वो तो एसएससी है ही। फिर बोला इट ऑल्सो इंक्लूड्स, उसमें ये सब शामिल है, डीम्ड एसएससी शामिल है, एसएससी इन डिफॉल्ट शामिल है, एक ऐसा पर्सन जिसके अगेंस्ट इनकम टैक्स एक्ट में प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कर दिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने, उसे भी एसएससी में इंक्लूड किया जाएगा। ठीक है, तो ये एसएससी की डेफिनेशन हमने पढ़ ली। ग्रॉस टोटल इनकम हमने कल बात कर ली थी कि पाँच हेड की इनकम हम टोटल कर लेंगे, उस एग्रीगेट को बोलेंगे ग्रॉस टोटल इनकम। सेक्शन 14, पाँच हेड हमने बात कर ली थी। पाँच हेड की इनकम को हम बोलेंगे जीटीआई, और उसके बाद हम चैप्टर 6 ए के डिडक्शंस लेस करेंगे जीटीआई से, तो क्या आएगी? Total income. Section 2 clause 45 total income की है डेफिनेशन। और टोटल इनकम वो अमाउंट है जिस पर हम टैक्स इंपोज करेंगे, टैक्स कैलकुलेट करेंगे। तो क्लियर दे रखा है, this income is also called total income on which tax has to be imposed, जिस पे हम टैक्स कैलकुलेट करेंगे वो टोटल इनकम है। अब एक छोटी सी बात, मैंने कल एक छोटी सी बात बोली थी कि इंडिया में एग्रीकल्चरल इनकम पर टैक्स नहीं लगेगा। क्यों? एग्रीकल्चरल इनकम एग्जाम्प्ट इनकम है, वो टैक्सेबल इनकम नहीं है। इसका मतलब इनकम की भी दो कैटेगरीज होती हैं, टैक्सेबल इनकम और एग्जाम्प्ट इनकम। इसका मतलब गवर्नमेंट हर तरीके की इनकम पर टैक्स नहीं लगाती, गवर्नमेंट कुछ एग्जम्पशंस देती है कि इन इन इनकम्स पर हम टैक्स नहीं लगाएँगे। जैसे मान लीजिए कोई पर्सन, अ, आर्मी नेवी में जॉब करता था, उसको गवर्नमेंट से परमवीर चक्र मिला, अवार्ड मिला उसको गवर्नमेंट से, फिर वो रिटायर हो गया। आफ्टर रिटायरमेंट उसको पेंशन मिल रही है। बताइए गवर्नमेंट उस पेंशन पर under income tax act tax लगाएगी कि नहीं लगाएगी, या उसके लिए बोलेगी एग्जम्पशन है? उसको बोलेगी एग्जम्पशन है, आपकी पेंशन पर हम टैक्स नहीं लगाएँगे, बाकी लोगों की पेंशन पर हम टैक्स लगाएँगे, बट चूँकि आप परमवीर चक्र अवार्डी हो, उस आपने अवार्ड लिया गवर्नमेंट से, तो आपको जो पेंशन मिलेगी उस पर टैक्स नहीं लगेगा, तो वो क्या हो गई, एग्जम्प्टेड इनकम हो गई। तो कुछ इनकम्स एग्जेम्प्ट होती हैं, कुछ टैक्सेबल होती है, जैसे एग्रीकल्चरल इनकम एग्जेम्प्ट, ठीक है। तो जो एग्जेम्प्टेड इनकम्स होती हैं, एक बात बताइए, अगर आपके कोई टैक्सेबल इनकम है, अगर आपके कोई टैक्सेबल इनकम है, वो आप पहले पूरी ग्रॉस इनकम लोगे और उसमें से एक्सपेंस लेस करोगे, तो टैक्सेबल क्या होगा आपको, नेट इनकम या gross income? Net income, gross नहीं, नेट इनकम मतलब गवर्नमेंट एक्सपेंस लेस करना अलाउ कर रही है। अगर वो expense in connection with taxable income है तो एक्सपेंस लेस करना अलाउ होगा और नेट इनकम पर टैक्स लगेगा। एक सिंपल इस, इसको हम ऐसे समझते हैं। फॉर एग्जांपल, अ, मान लो आप बिजनेसमैन हो, आपने पी एंड एल अकाउंट बनाया, क्या आपने जो टर्नओवर किया है, जो सेल्स की है, उसके ग्रॉस अमाउंट पे टैक्स लगा दें, या पी एंड एल के डेबिट साइड में आपने जो खर्चे लिखे हैं वो आपको लेस करना अलाउ किया जाए, लेस करना अलाउ किया जाए? स्टाफ को सैलरी दी, रॉ मटेरियल परचेस किया, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर वगैरह का एक्सपेंस, ये सब लेस होना चाहिए, तो नेट इनकम पर टैक्स लगेगा आफ्टर डिडक्शन ऑफ एक्सपेंस, ठीक है। तो कुल मिलाकर यह है कि वो एक्सपेंस तभी लेस करना अलाउ होगा अगर वो इनकर किया गया है in connection with taxable income. लेकिन एक बात बताना, चूँकि गवर्नमेंट कोई इनकम पूरी एग्जेम्प्ट कर रही है, वो इनकम पूरी की पूरी ग्रॉस एग्जेम्प्ट है, तो क्या उस एग्जेम्प्ट इनकम के कनेक्शन में कोई एक्सपेंस है तो वो गवर्नमेंट अलाउ करे या ना करे? मेरा सवाल यह है, expenses incurred for earning exempted income वो अलाउ होना चाहिए लेस करना या नहीं? नहीं होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट पूरी इनकम पर ही टैक्स नहीं ले रही है, तो उस एग्जेम्प्टेड इनकम के कनेक्शन में जो एक्सपेंस किया गया है वो भी अलाउ नहीं होना चाहिए। तो सेक्शन 14A में ये बात कही गई, in computing total income no deduction shall be allowed for that expenditure which has been incurred to earn exempted income. Exempted income के लिए अर्न करने के लिए कोई खर्चा किया है तो वो अलाउ ही नहीं होगा। क्यों? गवर्नमेंट ने तो पूरी इनकम ही एग्जेम्प्ट कर दी, तो उसका खर्चा क्यों अलाउ करे? फिर हमने जैसे समझा कि हर हेड का एक चार्जिंग सेक्शन होता है। सैलरी हेड का चार्जिंग सेक्शन क्या है बताओ? 15। हाउस प्रॉपर्टी का 22, पीजीपी हेड का 28, कैपिटल गेन का 45, अदर सोर्सेज हेड का 56। ठीक है, तो जैसे हर हेड का एक चार्जिंग सेक्शन होता है, तो बताइए जब इनकम टैक्स एक्ट बनाया गया होगा उसके अंदर ये चीज लिखने की जरूरत थी क्या कि इनकम पर टैक्स लगाया जाएगा? हमने बात की कि इंडिया में का जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसमें शेड्यूल 7 है, शेड्यूल 7 के अंदर लिस्ट फर्स्ट है, लिस्ट फर्स्ट के अंदर एंट्री नंबर 82 है। उससे सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर मिला इनकम टैक्स इंपोज करने का, बट वो तो कॉन्स्टिट्यूशन की बात थी, वो बात तो कॉन्स्टिट्यूशन की थी। क्या इनकम टैक्स एक्ट में भी लिखना पड़ेगा कि हम टैक्स चार्ज करेंगे, हम इनकम टैक्स चार्ज करेंगे? यस, इनकम टैक्स एक्ट के अंदर भी लिखना पड़ेगा। इसका मतलब इनकम टैक्स एक्ट का भी एक चार्जिंग सेक्शन बनाना होगा गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट ने बनाया इनकम टैक्स एक्ट का चार्जिंग सेक्शन। सेक्शन 4 कहलाता है इनकम टैक्स एक्ट का चार्जिंग सेक्शन। इस सेक्शन में गवर्नमेंट ने क्या लिखा? 3 लाइनें लिखी हैं, लेकिन उसको बहुत ही टुकड़े कर करके पढ़ना है, पॉज दे देकर पढ़ना है। क्या बोला? Income tax shall be charged.
For every assessment year. मतलब हम इनकम पर टैक्स लगाएंगे प्रीवियस ईयर में नहीं, असेसमेंट ईयर में। किस पर लगाएंगे? On the total income of every person, total income of every person. और वो इनकम किस ईयर की होगी? प्रीवियस ईयर की, ऑफ ए प्रीवियस ईयर। तो वो इनकम प्रीवियस ईयर की है, उस पर हम टैक्स चार्ज करेंगे असेसमेंट ईयर में, ऐसा लिखा। फिर आगे लिखा टैक्स रेट कौन सी काम में लेंगे? एट the rate और rates as prescribed in annual finance act. But annual finance act में तो सिर्फ नॉर्मल टैक्स रेट्स होती है। एनुअल फाइनेंस एक्ट के अंदर क्या होता है? सिर्फ नॉर्मल टैक्स रेट। तो फिर आगे लिखा subject to the special rates of tax prescribed in this act. तो इससे क्या पता पड़ रहा है आपको कि special tax rate income tax act के अंदर ही दे रखी होती है और normal tax rates finance act के अंदर दे रखी होती है। Normal tax rate finance act के अंदर और special tax rate income tax act के अंदर दे रखी होती है। फिर section 5, scope of total income. तो मेरे को एक बात बताइए, आप मान लो 10-20 साल से इंडिया में ही रह रहे हो, आप फॉरेन गए और फॉरेन में आपकी इंडिया में तो इनकम है ही, फॉरेन में भी आपको इनकम हो गई। तो बताइए इस इनकम पर आपको इंडिया में टैक्स देना होगा या नहीं, या सिर्फ इंडियन इनकम पर ही आप टैक्स दोगे? मैं बात कर रहा हूं scope of total income. Scope of total income का मतलब है आप कौन सी इनकम पर टैक्स देने के लिए लायबल हो, क्या सिर्फ इंडियन इनकम पर टैक्स देने के लिए लायबल हो या इवन फॉरेन इनकम पर भी टैक्स देने के लिए लायबल हो, यह भी डिसाइड होगा। उसके लिए एक अलग से चैप्टर है रेजिडेंशियल स्टेटस। रेजिडेंशियल स्टेटस में हम हर एसएससी का रेजिडेंशियल स्टेटस निकालेंगे एवरी ईयर। एवरी ईयर हर पर्सन का। देखिए इनकम टैक्स में दो टाइप के स्टेटस होते हैं, एक तो सिर्फ स्टेटस। जब आप इनकम टैक्स का रिटर्न पहली बार फाइल करोगे तब आप उसमें देखना, सबसे पहले एक बात उसमें नोट करना, एक जगह लिखा होगा स्टेटस और दूसरी जगह लिखा होगा रेजिडेंशियल स्टेटस। स्टेटस क्या होता है कि वो पर्सन, वो एसएससी इंडिविजुअल है या एचयूएफ है या कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म है, ये सब कहलाता है स्टेटस।
और रेजिडेंशियल स्टेटस क्या? रेजिडेंशियल स्टेटस हम किसी पर्सन के लिए उस वो इंडिया में during the relevant previous year India में कितने दिन प्रेजेंस रहा, उसकी इंडिया में कितने दिन की प्रेजेंस है। वैसे इस चैप्टर में बहुत डिटेल में बातें हैं, 15 लाख का भी क्राइटेरिया है, बट उतनी ज्यादा डिटेल में मैं नहीं जाकर आपको एक छोटी सी बात बता देता हूं। अगर कोई पर्सन इंडिया में रहता है during the relevant previous year, आपका रेलेवेंट प्रीवियस ईयर अभी क्या है? 21, 22, ठीक है, तो 21, 22 आपका रेलेवेंट प्रीवियस ईयर है। इस रेलेवेंट प्रीवियस ईयर में अगर कोई पर्सन इंडिया में प्रेजेंट था कम से कम एटलीस्ट 182 डेज, तो वो रेजिडेंट कहलाएगा, और अगर इससे कम प्रेजेंट था तो वो नॉन रेजिडेंट कहलाएगा। ठीक है, तो पहला क्लासिफिकेशन होता है कि वो रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। अगर पता पड़े कि वो रेजिडेंट है तो उसका फिर फर्दर क्लासिफिकेशन होगा कि वो ऑर्डिनरली रेजिडेंट है, ओआर ऑर्डिनरली रेजिडेंट है या एनओआर है। इसके लिए क्या देखते हैं? इसके लिए ये चेक किया जाता है, वो पिछले 10 साल की भी उसकी हिस्ट्री उठा के देखते हैं, 10 साल में से 2 साल वो इंडिया में रेजिडेंट था क्या, ठीक है, तो पिछले 10 साल में वो किन्हीं भी 2 साल रेजिडेंट था, ये कंडीशन। और डेज के हिसाब से देखेंगे पास्ट टेन, पास्ट 7 इयर्स में वो इंडिया में 730 डेज प्रेजेंट था कि नहीं। अगर था, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, वो पिछले 10 साल में कम से कम 2 साल रेजिडेंट इन इंडिया था, प्लस पास्ट 7 इयर्स में वो अगर इंडिया में 730 डेज इंडिया में प्रेजेंट था, दोनों कंडीशंस फुलफिल हों तो वो ऑर्डिनरली रेजिडेंट कहलाएगा। ठीक है, अदरवाइज वो रेजिडेंट है बट वो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है दोनों, तो वो क्या कहलाएगा? एनओआर, नॉट ऑर्डिनरली रेजिडेंट। तो इस तरीके से कुछ कंडीशंस है, प्रेजेंस इन इंडिया देखेंगे हम उसकी कितनी है, उसके बेस पर हम डिसाइड करेंगे कि वो रेजिडेंट है इन इंडिया या नॉन रेजिडेंट है। इसके लिए पूरा एक चैप्टर है, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे, उसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे। तकरीबन 3 दिन का चैप्टर है वो भी, तो डिटेल में बातें हम तब करेंगे। बट अभी क्या बात करनी है मेरे को, एक बात बताना, कोई नॉन रेजिडेंट है उसको इंडियन इनकम हो गई, तो क्या वो इस इंडियन इनकम पर टैक्स देने के लिए लायबल है इंडिया में? यस, लायबल है। फॉरेन इनकम पर टैक्स देने के लिए वो लायबल नहीं है। ठीक है। अच्छा, कोई ओआर है, उसकी ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है। ग्लोबल इनकम मतलब Indian income as well as foreign income. अब आप बोलोगे सर एक बात बताओ, अभी बता देता हूं, यूं नहीं बाद में बोलो कि तेजवानी सर ने तो बताई नहीं ये बात कभी हमें। तो अभी एक बात बता देता हूं आपको। <clears throat> ये जो ओआर होता है, ऑर्डिनरली रेजिडेंट इन इंडिया, इसकी ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है, Indian income as well as foreign income. मतलब ये पूरे दुनिया में कहीं पर भी पांव रखे इसको इनकम हो, टैक्सेबल इन इंडिया होगी। अब एक दिमाग में सवाल आएगा कि ठीक है, इंडियन इनकम पर तो इंडिया टैक्स ले रहा है, उसको जो फॉरेन इनकम हुई उस पर भी इंडिया टैक्स ले रहा है, उस फॉरेन इनकम पर इंडिया टैक्स ले रहा है, बट ये फॉरेन इनकम उसको जिस फॉरेन कंट्री में हुई होगी वो भी तो टैक्स लेगी उससे, तो ये डबल टैक्सेशन नहीं हो जाएगा क्या? मतलब सेम इनकम पर अगर दो दो कंट्रीज टैक्स लेंगी तो दिक्कत होगी। इस केस को सॉल्व करने के लिए, मतलब इस सिचुएशन को सॉल्व करने के लिए इंडिया की गवर्नमेंट दूसरी कंट्री की गवर्नमेंट के साथ टैक्स ट्रीटी करती है, टैक्स ट्रीटी कि आखिरकार टैक्स कौन लेगा। जैसे मान लो अगर उस इनकम पर ओवरऑल टैक्स लगना है दस परसेंट, तो दोनों कंट्रीज एग्रीमेंट करके डिसाइड करेंगी कि इस इनकम पर टैक्स पांच परसेंट आप ले लेना, इस इतनी इनकम पर पांच परसेंट टैक्स हम भी लेंगे। मतलब एसएससी पर डबल टैक्सेशन नहीं होना चाहिए, ओवरऑल दस परसेंट लगना है टैक्स, पांच परसेंट आप लेना, पांच परसेंट हम लेंगे। तो दो कंट्रीज के बीच में टैक्स ट्रीटी होती है, एग्रीमेंट बनता है उस केस में, उसको बोला जाता है डी टी डबल ए। इसका पूरा फुल फॉर्म क्या है? Double taxation avoidance agreement. Double taxation avoidance agreement, D T double A. तो फिर एक्ट के नॉर्मल प्रोविजंस काम नहीं आएंगे और इस एग्रीमेंट के प्रोविजंस काम आएंगे।
समझे बात? वैसे ये वाला पार्ट स्टूडेंट हमेशा पूछते हैं जब मैं ये चैप्टर कराता हूँ रेजिडेंशियल स्टेटस कि सर वो फॉरेन कंट्री भी टैक्स ले रही है, फिर इंडिया भी उस इनकम पर टैक्स ले रही है। तो तब मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि जब सीए फाइनल में आओगे तब आपको एक चैप्टर पढ़ाया जाएगा डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। ये चैप्टर सीए फाइनल में डिटेल में, तब इस बात को समझेंगे। ठीक है, तो एसएससी को कौन सी इनकम पर टैक्स देना होगा, इंडियन इनकम पर देना होगा या फॉरेन इनकम पर देना होगा या सारी इनकम पर देना होगा, ये सब डिसाइड होगा रेजिडेंशियल स्टेटस चैप्टर को ध्यान में रखते हुए। हम आउटराइट कोई, अ, फॉर्मूला अभी नहीं बता सकते, सब इस चैप्टर को ध्यान में रखते हुए होगा। क्लियर? तो ये चैप्टर हो गया आपका फिनिश। इसमें हमने बेसिक बातें पढ़ी, इंट्रोडक्शन पढ़ा, कुछ डेफिनेशंस पढ़ी। इस चैप्टर का मकसद क्या था आपको समझाना कि जीटीआई क्या होती है, पर्सन में कौन-कौन कवर होता है, प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं, डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में डिफरेंस क्या है, इंडिया की डेफिनेशन क्या है। तो ये बेसिक पार्ट आपका खत्म हुआ। कल से हम हेड पर आ जाएँगे। हमने जैसा बात की पाँच हेड हैं इनकम के, तो सबसे पहले हम लेंगे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, पहले शुरू करेंगे। हालाँकि सीक्वेंस में पहले सैलरी आता है, लेकिन सबसे पहले हम इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी मतलब सेकंड वाला हेड शुरू करेंगे, वो कल से शुरू हो जाएगा। तो आज की क्लास में इतना ही। आज की क्लास में कोई डाउट? हाँ बोलिए।
पैन कार्ड की एलिजिबिलिटी तो 18 इयर्स है।
पैन कार्ड की एलिजिबिलिटी 18 इयर्स के लिए नहीं है, क्लियर कर दूँ आपको। एक माइनर, देखो माइनर चाइल्ड के पैन कार्ड के लिए भी जो उसके गार्जियन है अप्लाई करेंगे, बस सिर्फ इतना होगा कि उस केस में माइनर चाइल्ड का फोटो उस पर नहीं होगा बस, और फोटो का कॉलम होगा बना रखा होगा इतना, और उसके अंदर लिख देंगे माइनर। जब वो माइनर मेजर होगा तब वो वापस फोटो के लिए फोटो सबमिट करेगा और उसका फोटो उसमें लग के नया पैन कार्ड बन के आएगा, लेकिन पैन नंबर सेम ही रहेगा। मैं क्लियर कर चुका हूँ, ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट नहीं है, ठीक है।